Hello my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग सभी स्वस्थ होंगे और परिवार के साथ बड़े मज़े में होंगे। तो चलिए आज फिर मैं बनाती हूँ एक अच्छा सा चटपटा सा रेसिपी। तो सरसों तेल में मेथी और जीरा का फोरन रखा है, साथ में रखा प्याज और हरी मिर्च। और ये भिंडी जो आप देख रहे हैं ना, इसकी मैं सब्ज़ी बनाने वाली थी सरसों वाली, लेकिन चूँकि आज एग्जामिनेशन था और सुबह बारिश भी हुई है तो ना नींद मेरी नहीं खुली, तो सोचा कि चलिए इसका कुछ अलग सा ही बना लेते हैं। तो ये भिंडी तो मोटा मोटा कटा हुआ है और समझ में नहीं आ रहा था, तो इसको मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी भुजिया ही बना लेते हैं। लेकिन चलिए देखते हैं कैसे बनेगी। अब हल्दी, नमक और मैंने डाला धनिया पाउडर, साथ में कश्मीरी मिर्च डाल, डालना था जो मैं नहीं डालूँगी। और इसको अभी तेज फ्लेम में क्या करना है, चलाते रहना है। तो क्या हुआ कि आज हड़बड़ाहट में ही सारा कुछ प्रोग्राम फेल्योर हो गया सब्जी बनाने का, तो कोई बात नहीं। लेकिन ये जो भुजिया बनती है ना, ये भी बहुत टेस्टी बनती है। इसमें मैं आलू नहीं दी हूँ, लेकिन ये टेस्टी बनेगी। और साथ में क्या किया मैंने कि टमाटर को रफली काट लिया है और टमाटर को भी इसमें अच्छे से क्या करेंगे, चला लेंगे। तो आपने देखा कि इसमें मैंने कोई भी तरह का हींग का छौंका या कोई गर्म मसाला यूज़ नहीं किया। भुजिया में भी कई लोग करते हैं, लेकिन मैं नहीं करूँगी। और ये ना बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी सादी रोटी के साथ। तो इस तरीके से जब एकदम समय नहीं हो तो इस मोटे मोटे भिंडी के टुकड़े को भी ना बहुत अच्छे से भुजिया में परिवर्तित किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि आप महीन महीन काटें तो ही अच्छा भुजिया बने, ये मोटा मोटा भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन अभी वीडियो के अंत तक बने रहें, इसमें कुछ और भी चीज़ें डालनी है। तो चलिए इस तरीके से भुजिया लगभग रेडी हो चुका है। तो भुजिया को मैं अब कुछ मिलाना है। और ये देखिए मैं क्या मिला रही हूँ इसमें। इसमें मैं जितना भी दही बड़ा में मैंने यूज किया था मसाला, उन मसालों को यूज कर रही हूँ। ये है काला नमक, उसके बाद मैं दिखा रही हूँ आपको, इधर देखिए चाट मसाला है, और ये है गोल मिर्च, लाल मिर्च और जीरा का भुना हुआ मसाला, और इधर है कश्मीरी मिर्च और धनिया पाउडर का मसाला। इन सबको अच्छे से थोड़ा सा चलाएंगे, ज़्यादा देर इसको बिल्कुल नहीं भुनना है। और अब भुजिया एक चटपटा सा भुजिया बन गया, बन के तैयार हो गया। इसको उतार लेते हैं किसी बर्तन में। तो इस तरीके से देखिए भुजिया कितना लग रहा है ना टेस्टी। आप इसे सादी पूरी के साथ भी खा सकते हैं। तो अगर भुजिया पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और सब्सक्राइब करें। लास्ट में देखिए कितना अच्छा है भुजिया का कलर आया हुआ है, देखिए कितना अच्छा है ना। तो इस तरीके से ना जब मोटा मोटा आपका भिंडी आपने काट लिया और सब्जी नहीं बना आपका, <laughs> तो आप इस तरीके से भुजिया बनाएं और उन दही बड़ा के मसाले को इसमें यूज करें, तो आप सही में देखिएगा कितना ये अच्छा लगता है और टेस्टी लगता है खाने में। और बच्चे तो बहुत पसंद करते हैं इस भुजिया को। तो जरूर बताइएगा कमेंट्स में लिख करके कि भिंडी की भुजिया कैसी बनी। मेरा प्रोग्राम जरूर फेलियर हो गया सब्जी बनाने का, लेकिन भिंडी का भिंडी सही में बहुत अच्छा बना है। तो once again thanks for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, नेक्स्ट सब्जी के साथ, नेक्स्ट सब्जी या फिर भुजिया के साथ या फिर कोई और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and once again thanks for watching.